Hello student, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म करेंगे बच्चा कि ऑडियो वीडियो आपका सब कुछ ऑल ओके है। एक बार जरा कंफर्म कर देंगे सारे बच्चे, ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। आज का आपका बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है क्या बच्चा? ब्लड, यानी ब्लड हमारे शरीर में क्या काम करता है, ब्लड हमारे शरीर में कैसा ऑर्गन है। ये कुछ ऐसे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो विद थ्योरी हम लोग इन क्वेश्चंस को आपका कवर करेंगे। तो प्लीज आप सारे बच्चे एक बार क्लास को लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे। और प्लीज आप लोग इस वीडियो के नीचे आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे नाम के साथ में लिंक मिलेगा जहां से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, चलिए अब बच्चा देखते हैं कि आज की क्लास के आपके कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस, लेकिन उससे पहले आप लोग क्लास को एक बार शेयर जरूर करेंगे। ओके, चलिए बच्चा, तो पहला क्वेश्चन आपका क्या है बेसिकली कि blood fails to clot while flowing in the blood vessels because of the presence of. हमारे शरीर के अंदर ऐसी क्या चीज प्रेजेंट होती है जिससे हमारे शरीर के अंदर खून का थक्का नहीं जमता? जैसा कि आप सबने देखा होगा कि जैसे ही आपको चोट लगती है, चोट लगने के कुछ समय के बाद ही आपका खून का थक्का जमना शुरू हो जाता है, जिसके कारण हमारे शरीर में बहुत सारी चीजें होती हैं। जैसे ब्लड के अंदर आपका fibrin, fibrinogen, thrombin, prothrombin, platelets, हमारे शरीर में उपस्थित विटामिन के, इन सब के आपके रीजन होते हैं। लेकिन एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ऐसा क्या होता है जिससे हमारे शरीर के अंदर खून का थक्का नहीं जमता, हमारे शरीर के अंदर खून का थक्का नहीं जमता, तो उसका सीधा सीधा आपका आंसर होता है कि हमारे शरीर के अंदर आपका पाया जाता है क्या बच्चा? हेपेरिन। और ये हेपेरिन जो होता है ये हमारे शरीर के अंदर वेसल्स के अंदर, जो ब्लड वेसल्स होती हैं, जो रक्त वाहिकाएं होती हैं, उनके अंदर खून का थक्का जमने से रोकता है। एक टर्म आपको लिखी हुई दिखाई दे रही है, हिरुडिन। हिरुडिन आपका उन लोगों को इंजेक्ट किया जाता है जिन लोगों में हेपेरिन की कमी हो जाती है। हेपेरिन की यदि आपके शरीर में कमी हो जाएगी तो बच्चा आपके शरीर के अंदर ब्लड की क्लोटिंग होनी शुरू हो जाएगी, और यदि ब्लड की क्लोटिंग बॉडी के अंदर होनी शुरू हो गई तो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन में प्रॉब्लम होगी, यानी हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो पाएगा। ओके, तो जो आपकी जोक होती है ना, लीच जो होती है, उसकी सलाइवा के अंदर पाया जाता है हिरुडिन, जो उन लोगों में इंजेक्ट किया जाता है जिन लोगों में हेपेरिन आपका कम होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Haemoglobin contains the metal, haemoglobin contains the metal, यानी हीमोग्लोबिन के अंदर इनमें से कौन सी धातु पाई जाती है? हीमोग्लोबिन के अंदर इनमें से कौन सी धातु पाई जाती है बताइए। हीमोग्लोबिन के अंदर इनमें से आपकी कौन सी धातु पाई जाती है? तो ये जो आपका हीमोग्लोबिन है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एक हीमो और एक आपका ग्लोबिन। इस ग्लोबिन का होता है, ये ग्लोबिन जो है बच्चा ये आपका एक प्रोटीन है, और ये जो बच्चा आपका हीमो है ये क्या है बच्चा आपका आयरन है, और आयरन भी किस रूप में प्रेजेंट होता है हमारे शरीर में? फेरस की फॉर्म में।
किसमें प्रेजेंट होता है? फेरस की फॉर्म में ये बेसिकली प्रेजेंट होता है। तो हीमोग्लोबिन के अंदर कौन सी धातु पाई जाती है बच्चा? आपका आयरन पाया जाता है। चलिए, the pH of human blood is, कल आपके एसएससी एमटीएस के एडमिट कार्ड आ चुके हैं, सो प्लीज जो भी बच्चे एमटीएस वाले हैं वो सब लोग अपना एडमिट कार्ड चेक करेंगे और आप लोग कहाँ पर मतलब आपका सेंटर पड़ा है ये बता सकते हैं, या कोई प्रॉब्लम है तो वो आप लोग पूछ सकते हैं। The pH of the human blood is, human blood का पीएच आपका कितना होता है? The pH of human blood is what 7.4। क्या होता है बच्चा आपका? 7.4 आपका पीएच होता है। ठीक है जी। यदि मैं आपसे पीएच स्केल की बात करूं तो पीएच स्केल की खोज की थी सोरेनसन साहब ने। ये एक ऐसा स्केल है जिस पर 0 से लेकर 14 तक आपके नंबर लिखे होते हैं। ठीक है जी, जिसके, जिस पर आपके 0 से लेकर 14 तक नंबर लिखे होते हैं। यदि किसी कंपाउंड की पीएच 0 से 0 और 7 के बीच में है, यानी 7 से यदि कम है तो उसका नेचर एसिडिक होगा, और यदि 7 से ज्यादा है तो उसका नेचर आपका बेसिक होगा, और यदि 7 है तो उसका नेचर आपका कैसा होगा, यानी वो आपका न्यूट्रल होगा। निम्न में से कौन सा एंजाइम रक्त के जमावट में सहायक है? निम्न में से कौन सा एंजाइम रक्त के जमावट में सहायक है, बताइए। हाँ, सभी स्टेट के नहीं आए हैं, बट जिनके आ गए हैं वो चेक कर लीजिए। इनमें से कौन सा एंजाइम खून का थक्का जमाने में हमारे शरीर में मदद करता है? ठीक है, चलिए बताइए। तो इनमें से कौन सा एंजाइम है जो हमारे शरीर में खून का थक्का जमाने में मदद करता है? कौन सा है बच्चा? पेप्सिन। किस कशेरुकी में ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित, यानी शुद्ध और अशुद्ध रक्त इनमें से किसके अंदर मिक्स होते रहते हैं? ऑप्शन है फिश, एम्फीबियन, बर्ड या आपका मैमल। बताइए इनमें से किसके अंदर आपके बेसिकली ऑक्सीजनेटेड यानी शुद्ध और अशुद्ध रक्त आपके मिक्स होते रहते हैं? शुद्ध और अशुद्ध रक्त इनमें से किसके अंदर आपके मिक्स होते रहते हैं? फटाफट बताइए। तो किसके अंदर आपके? एम्फीबियंस। एम्फीबियंस के अंदर आपका 3 चैम्बर का हार्ट पाया जाता है। एम्फीबियंस के अंदर 3 चैम्बर का हार्ट पाया जाता है। 2 ओरेकल होते हैं, एक वेंट्रिकल होता है, और यहाँ पर आपका ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है आपस में मिक्स होता रहता है। आर एच की फुल फॉर्म क्या है? अब इससे ज्यादा इजी क्वेश्चन क्या ही होगा, बताइए। What is the full form of R H? R H की फुल फॉर्म क्या है बताइए। आर एच की फुल फॉर्म क्या होती है? तो आर एच बेसिकली आपकी ये आ, बंदरों की एक स्पीसीज थी, एक प्रजाति थी, ठीक है, जिसका नाम था आपका क्या बेटा, रीसस स्पीसीज। और इस स्पीसीज के जब ब्लड को हमने स्टडी किया तो हमने देखा कि हमारे ब्लड के अंदर आपका ए और बी एंटीजन पाए जाने के कारण आ, के आ, मतलब ए और बी एंटीजन तो पाए ही जाते हैं, साथ में एक और एंटीजन होता है जो हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट होता है। चूंकि हम लोग किसके आपके वंशज हैं, हम लोग आपके वंशज किसके हैं, बंदरों के वंशज हमको माना जाता है, तो इसीलिए फिर माना गया कि जो जो चीजें बंदरों के खून में है वो हमारे अंदर भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। और जब ह्यूमंस पर इसको टेस्ट किया गया तो ह्यूमंस के अंदर भी वो डी एंटीजन प्रेजेंट था। यानी यदि आपका ब्लड ए, आपके ब्लड के अंदर यदि ए एंटीजन पाया जाता है और ए एंटीजन के साथ साथ डी एंटीजन भी प्रेजेंट होता है, that's mean कि आपका ब्लड ग्रुप क्या होगा, ए पॉजिटिव। यदि आपके ब्लड के अंदर सिर्फ ए एंटीजन पाया जाता है और डी एंटीजन नहीं पाया जाता, that's mean कि आपका ब्लड ग्रुप क्या होगा, ए नेगेटिव होगा। तो यानी यहां पर आपकी आरएच की फुल फॉर्म क्या होती है, रीसस फैक्टर होती है। The normal RBC count in adult male is, बताइए आरबीसी किसी भी अडल्ट मेल के अंदर कितने होते हैं, आरबीसी की संख्या किसी भी अडल्ट मेल के अंदर कितनी होती है बताइए। तो अडल्ट मेल के अंदर आरबीसी की संख्या कितनी होती है बच्चा आपकी, फाइव मिलियन। कितनी होती है आपकी, फाइव मिलियन होती है। रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ कौन सा है, रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ कौन सा है? हाँ रिकॉर्डेड क्लास है, देखो साहिल जी बोल रहे हैं रिकॉर्डेड क्लास है। आपको आते हैं साहिल सारे क्वेश्चन, तो चाहे रिकॉर्डेड है या लाइव है, यदि आपको सारे क्वेश्चन आते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन जिन लोगों को नहीं आते हैं उनके लिए चाहे रिकॉर्डेड है चाहे लाइव है, उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस चीज से। तो रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ यानी कि इनमें से कौन से हैं जो खून का थक्का बनने से रोकते हैं? तो हमारे शरीर में फिब्रिनोजन प्रोटीन आपका खून का थक्का बनाने में मदद करता है, हीमोग्लोबिन भी करता है और इम्यूनोग्लोबिन भी करता है। यानी ऐसा कोई भी नहीं है जो कि आपका खून का थक्का जमाने में मदद ना करता हो, तो ऑप्शन हो जाएगा नन ऑफ the above. मानव रक्त का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है? मानव रक्त का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है बताइए। मानव रक्त का लाल रंग यानी हमारे खून का रंग लाल ही क्यों है? जैसे कॉकरोच के ब्लड का कलर कैसा होता है, कॉकरोच के ब्लड का कलर आपका कैसा होता है? तो कॉकरोच के ब्लड का कलर आपका कैसा होता है भाई, सफेद होता है, है ना। ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? तो आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा नीला होता है। वैसे ही हमारे खून का रंग लाल होता है किसके कारण? हीमोग्लोबिन के कारण। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, हीमोग्लोबिन का तो एक्चुअल कलर रेड होता ही नहीं है।
हीमोग्लोबिन तो आपका बैंगनी रंग का होता है, तो फिर हमें बचपन से ये क्यों सिखाया जाता है कि हीमोग्लोबिन के कारण हमारे खून का रंग लाल होता है? उसका एक रीजन है कि हीमोग्लोबिन में आपका क्या पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, और आयरन भी आपका किस फॉर्म में होता है, फेरस की फॉर्म में होगा। ठीक है, अब आपने लोहे में जंग लगते हुए देखा है, लोहे में आप सबने जंग लगते हुए देखा होगा, और जंग कब लगता है, जब ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है। यदि लोहे के आसपास ऑक्सीजन प्रेजेंट होगी तो लोहा आपका जंग पकड़ लेता है, और जब आपका लोहा जंग पकड़ता है तो उसका कलर होता है रेडिश ब्राउन, उसका कलर आपका रेडिश ब्राउन होता है। यानी इन शॉर्ट हम लोग ये समझ सकते हैं कि यदि आयरन की रिएक्शन आप किसके ऑक्सीजन के साथ में कराते जाओगे, ठीक है, तो इसका कलर आपका किसमें, रेडिश में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। तो आप लोग ये बोल सकते हो कि आपका जो हीमोग्लोबिन है इसका कलर तो मैम एक्चुअली में पर्पल ही होता है, लेकिन इसमें जो आयरन प्रेजेंट होता है जब ये शुद्ध हो रहा होता है, जैसे जैसे ऑक्सीजन इन्वॉल्व होती है तब हमारे हीमोग्लोबिन का कलर रेड में कन्वर्ट होता है और हमारी आरबीसी का कलर रेड में कन्वर्ट होता है, और फिर हमारे खून का रंग कैसा हो जाता है, आपका लाल हो जाता है। तो आगे से यदि आपसे कोई पूछे कि हमारा खून का रंग लाल क्यों है, तो पहला ऑप्शन होता है आरबीसी, दूसरा ऑप्शन होता है हीमोग्लोबिन। अब आप एक्चुअली में रीजन क्या है वो आप इजीली समझा सकते हैं कि भैया ये कारण होता है हमारे खून का रंग लाल होने का। यदि आप ब्लड के अंदर से सारी कोप्यूसेल्स को, यानी सारी सेल्स को यदि आप माइनस कर दो, हटा दो, सारी की सारी आप रुधिर कोशिकाओं को, सारी की सारी रुधिर कोशिकाओं को यानी सेल्स को यदि माइनस कर दो तो आपके पास क्या बचेगा? ब्लड में से आपको सेल्स को माइनस करना है, कोशिकाओं को माइनस करना है। बताइए, बताइए जी, यदि आप सारी की सारी सेल्स या कॉपी सेल्स को माइनस कर दो तो रिमेनिंग पार्ट क्या रहेगा? तो देखिए, यदि आप ब्लड के अंदर से, ब्लड यदि मैं पूछूं तो किस किस से मिलकर बना है, तो ब्लड के अंदर आपके दो पार्ट होते हैं, एक होता है लिक्विड और दूसरा होता है आपका सॉलिड। ठीक है जी, लिक्विड पार्ट जो ब्लड के अंदर आपका प्लाज्मा होता है वो लिक्विड होता है, और जो आपकी सेल्स होती हैं वो आपकी सॉलिड पार्ट होती हैं। यहाँ आपसे बोला गया है कि ब्लड के अंदर से यदि आपने सेल्स को माइनस कर दिया तो क्या बचेगा आपके पास में, प्लाज्मा बचेगा। और यदि आपसे पूछा जाए कि यदि मैं ब्लड के अंदर से सारे के सारे क्लोटिंग फैक्टर माइनस कर दूं, सारे के सारे यदि मैं क्लोटिंग फैक्टर माइनस कर दूं तो मेरे पास रिमेनिंग पार्ट क्या होगा, तब आप लोग बोलोगे सीरम। यानी सीरम जो है वो ब्लड का वो हिस्सा होता है, खून का वो हिस्सा होता है जो कभी भी नहीं जमता, जो कभी नहीं जमता है। ओके, चलिए, बहुत ऊंचाई पर मानव शरीर में, बहुत ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं साइज में बढ़ेंगी, साइज में घटेंगी, या नंबर में बढ़ेंगी या नंबर में घटेंगी।
चलिए बताइए। तो क्या होता है बच्चा, ये आपका बेसिकली नंबर में बढ़ेंगी, ऊंचाई में, ऊंचाई पर जाने पर आरबीसी की संख्या में आपकी वृद्धि होनी शुरू हो जाती है। कौन सी रक्त कणिकाएं रोगों के खिलाफ प्रतिरोध का निर्माण करने में मदद करती हैं? कौन सी रक्त कणिकाएं, कौन सी रक्त कणिकाएं आपका रोगों के खिलाफ प्रतिरोध का निर्माण करने में मदद करती हैं, बताइए। या इनमें से कौन सी ब्लड सेल्स हैं जो हमारी बेसिकली बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं? कौन सी ब्लड सेल्स हैं जो आपकी बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं, बताइए। बिल्कुल, तो कौन सी है बच्चा बेसिकली आपकी ल्यूकोसाइट्स जो होती हैं। ल्यूकोसाइट्स का दूसरा नाम क्या है भाई आपका? ल्यूकोसाइट्स का दूसरा नाम क्या होता है? डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड सेल्स जो होती हैं वो हमारे शरीर में बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं। लिम्फोसाइट्स इन्हीं के अंदर पाई जाती हैं जो आप लोग बी और टी लिम्फोसाइट्स नाम दे रहे हो। The red blood cells are produced by RBC हमारे शरीर में कहां पर बनती हैं, बताइए। आरबीसी हमारे शरीर में कहां पर बनती हैं? आरबीसी हमारे शरीर में कहां पर बनती हैं? तो आरबीसी हमारे शरीर में कहां पर बनती हैं बच्चा? आपकी बोन मैरो में, ठीक है। यदि आपसे पूछा जाए हमारे शरीर में खून कहाँ बनता है, तो आप लोग उनको इन शॉर्ट ये समझा सकते हो कि हमारे शरीर में खून आपका हड्डियों में बनता है। मैम हड्डियों में खून बनता है, है ना। बहुत सारे बच्चों को तो ये बात पहली बार पता लगी होगी कि हमारे शरीर में हड्डियों के अंदर खून बनता है, बट इट इज ट्रू. हमारे शरीर में जो आपकी हड्डियां होती हैं, देखो भैया सिंपल सी बात है, यदि चीजों को समझना है तो समय देना होगा, है ना। जब एग्जाम पास में होगा तब आपकी मैराथन लगाएंगे हम लोग, है ना। तब आपका रिवीजन का समय होता है कि हम सब आपको पूरे साल ची-, चीजें पढ़ा चुके होते हैं, अब रिवीजन करो। लेकिन यदि आप लोगों को स्टार्टिंग से अपने बेस को मजबूत बनाना है तो समय तो देना ही होगा, है ना। मुझे भी चीजों को आराम आराम से समझाना होगा। यही डिफरेंस होता है यूट्यूब और पेड क्लासेस में। अब यहाँ पे क्या है, एक क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन करना शुरू करूं तो आप लोग क्या बोलोगे, अरे मैम नेक्स्ट, अरे मैम नेक्स्ट। आपको आता है, हो सकता है दस बच्चों को आता हो, लेकिन बाकी जो बच्चे हैं उनको नहीं आता। वो शायद क्लास में इसी उम्मीद से आए हैं कि मैं इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करूंगी, है ना।
तो पेड क्लासेस में यही डिफरेंस होता है कि वहाँ सिर्फ वही बच्चा पढ़ता है जिसको चीज़ों को डिटेल में समझना है, जिसको जिसको एक्चुअली में ये है कि मुझे तो एग्जाम क्रैक करना ही है, है ना, मुझे तो चीज़ों को ढंग से समझ के एग्जाम क्रैक करना है, मुझे किसी के बेसिकली सहारा लेकर एग्जाम क्रैक नहीं करना। चलिए, तो ये आपकी हड्डी है मान लिया, इसके अंदर आपके दो तरह के बोन मैरो होते हैं, एक होता है येलो बोन मैरो और एक होता है रेड बोन मैरो। तो ये जो आपके रेड बोन मैरो है इसी के अंदर ब्लड सेल्स यानी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स का फॉर्मेशन होता है। ओके, अब यहाँ पर आप लोग इनडायरेक्ट ये बोल सकते हो कि यदि आपसे पूछे खून कहाँ बनता है, हड्डियों में, है ना। हालांकि आपका प्लाज्मा वाला पार्ट अलग है, बट फिर भी आप समझाने के लिए बोल सकते हो। यानी बोन मैरो के अंदर आपकी अस्थि मज्जा के अंदर ही आपकी आरबीसी का फॉर्मेशन होता है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक का एक उदाहरण है? निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक का एक उदाहरण है, बताइए जी। तो देखो, टिश्यू क्या है, ऊतक क्या है, है ना, बताइए ऊतक क्या होते हैं। बहुत सारे बच्चों ने ठीक आंसर दिया है, बहुत सारे बच्चों ने गलत भी आंसर दिया। ऊतक क्या होते हैं, हमारा शरीर किससे मिलकर बना है? तो आप लोग बोलोगे मैम हमारा शरीर तो सेल से मिलकर बना है। यानी हमारे शरीर की संरचनात्मक और क्रियात्मक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट क्या है, आपकी सेल है। ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, आपका टिश्यू यानी कि ऊतक बोलते हैं। ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, टिश्यू यानी कि ऊतक बोलते हैं। अब यहाँ पर पूरे चैप्टर में मैंने तुम्हें किसी भी टिश्यू का नाम लिया ब्लड के अंदर, एक भी टिश्यू का नाम नहीं लिया है। मैंने बोला प्रोटीन पाए जाते हैं, आपके विटामिन्स पाए जाते हैं, आपका लिक्विड पार्ट है, आपका सॉलिड पार्ट है, आपकी सेल्स पाई जाती हैं। यानी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स जो है ये आपके ब्लड के अंदर पाए जाने वाली सेल्स है। और ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा, आपका क्या बोलते हैं भाई, आपका टिश्यू यानी ऊतक बोलते हैं। तो ब्लड जो है ये हमारे शरीर में ऊतक है, ना कि अंग। दूसरा ऑप्शन होता है आपका हड्डी के लिए भी। हड्डियों को भी हम अपने शरीर का अंग नहीं बोल सकते, उनको भी हम ऊतक ही बोलेंगे, क्योंकि उसके अंदर भी आपकी दो तरह की सेल्स पाई जाती हैं, osteocytes and osteoclast. And you know that कि जब भी कभी आपका ग्रुप ऑफ सेल्स होगा तो आप लोग क्या बोलोगे उसको, ऑब्वियसली आप उसको टिश्यू यानी ऊतक का ही नाम दोगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हीमोग्लोबिन का एक महत्वपूर्ण घटक है, या हीमोग्लोबिन के हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर पाया जाता है, बताइए। हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर पाया जाता है?
बताइए। तो हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर पाया जाता है? ऑब्वियसली आपका आरबीसी के अंदर पाया जाता है। Metal present in blood is, बताइए metal present in blood is, रक्त में पाए जाने वाला धातु इनमें से कौन सा है? रक्त में पाए जाने वाला धातु इनमें से कौन सा है? ऑब्वियसली आपका रक्त के अंदर क्या पाया जाता है? आयरन पाया जाता है। निम्न में से कौन सा एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है? इनमें से कौन सा आपका एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है? तो आपका टोर्टोइज जो है, कछुआ जो है, ये आपका एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है। इनमें से कौन सा आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है? बताइए इनमें से कौन सा आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है? तो बैट जो होता है, चमगादड़ जो होता है बच्चा, ये आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य का सामान्य रक्त शर्करा स्तर क्या होता है? यानी किसी भी हेल्दी पर्सन के अंदर आपका शुगर लेवल कितना होता है? किसी भी हेल्दी पर्सन के अंदर आपका शुगर लेवल कितना होता है? मुझे अच्छी तरह से याद है, एक बार ये आपका क्वेश्चन आया था और सबसे पहला ऑप्शन था 80 और 120, ठीक है, ये आपका ऑप्शन था 80 और 120। और बच्चों को अधिकतर ब्लड प्रेशर याद रहता है और सारे बच्चे 80 और 120 लगा के आए थे। जब घर आकर उन्होंने क्वेश्चन देखा कि ओहो ये तो आपका शुगर लेवल पूछा गया था, हालांकि उनको आता था। ये होता है एग्जाम प्रेशर, ठीक है, ये आपके साथ भी हो सकता है। Exam pressure, lack of practice, और आप लोग जो वहां हर बड़े हार्ट में आप लोग आते हुए क्वेश्चन गलत करते हो, जो क्वेश्चन नहीं आता ना उसको कभी दुख नहीं होता बच्चे को। जैसे मान लिया आपका एग्जाम क्रैक नहीं हुआ और जब आप एग्जाम दे रहे थे तो आपको पता था कि यार ये क्वेश्चन मुझे आते ही नहीं है, तो आप अच्छे से रियलाइज कर लेते हो। हर एक स्टूडेंट की लाइफ में ऐसा ही होता है, मैंने भी ऐसे किया था कि मेरी तैयारी में कमी थी, कोई बात नहीं है ना, दूसरे बच्चे मुझसे आगे थे, मैं अगले साल और मेहनत कर लूंगी और एग्जाम क्रैक हो जाएगा, क्योंकि मुझे पता था कि मेरी तैयारी में कमी है, मैं इस एग्जाम के लिए अभी बिल्कुल पूरी तरह से एलिजिबल मतलब नहीं हूँ और मेरी उतनी तैयारी का लेवल नहीं है। लेकिन एक कंडीशन वो होती है जब आपने पूरे साल बहुत मेहनत की है, आपको पता है आप लोग वेट कर रहे हैं उस डी डे का, डी डे मतलब कि आप लोग एग्जाम वाले दिन का एक तरह से वेट कर रहे हैं, लेकिन जब एग्जाम होता है तो हड़बड़ी के कारण एक नहीं आपके पांच से छह क्वेश्चन ऐसे गलत होते हैं जो शायद हर स्टूडेंट के होते हैं, है ना, हर किसी के साथ ऐसा होता है। तब ये पांच छह क्वेश्चन आपका सिलेक्शन रोक देते हैं। तब एक्चुअली में आपको समझ में आता है कि प्रैक्टिस कितनी जरूरी है, रिवीजन कितना जरूरी है, टाइम मैनेजमेंट कितना जरूरी है। तो इन सब चीजों पर अभी से आप लोग काम करना शुरू कर दो। तो कितना होता है भाई, 120 से आपका 150 होता है किसका, शुगर लेवल। अब देखो शुगर जिसको होती है आपने देखा होगा वो दो बार शुगर चेक कराते हैं। डॉक्टर क्या बोलते हैं, एक बार सुबह बिना खाना खाए आप लोग शुगर चेक कराने आएंगे और दूसरी बार खाना खाकर। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है कि खाली पेट किसी भी हेल्दी पर्सन का शुगर लेवल कितना होता है, खाली पेट किसी भी हेल्दी पर्सन का शुगर लेवल आपका कितना होता है बताइए।
तो 120 से 150 क्या था, हेल्दी पर्सन का नॉर्मल था। तो खाली पेट ऑब्वियसली उससे क्या होगा आपका, कम होगा और कम थोड़ा बहुत आसपास वाला होगा, यानी 80 से 100 होना चाहिए आपका खाली पेट। चलिए, रक्तचाप को मापने के लिए इनमें से हम किस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं, यानी ब्लड प्रेशर को हम इनमें से किससे मेजर कर सकते हैं, बताइए जी। तो ब्लड प्रेशर को हम इनमें से किससे मेजर कर सकते हैं, स्फैग्मोमैनोमीटर से। Hypertension is the term used for, hypertension is the term used for, बताइए हाइपरटेंशन इनमें से किस, बेसिकली हम किसको डिनोट करते हैं, hypertension is term used for, बताइए। Increase in heart rate, decrease in heart rate, decrease in blood pressure and increase in blood pressure. Hypertension is the term used for, तो हाइपरटेंशन हम लोग किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? देखो हाइपर शब्द कहीं पर भी मिले ना तो आप लोग समझ जाना कि किसी चीज में इंक्रीमेंट की बात हो रही है, और यदि आप लोगों को कहीं पर हाइपो शब्द मिले तो समझ जाना किसी चीज की डिक्रीमेंट की बात है। हाइपरटेंशन, टेंशन में क्या होता है, बोलते हैं ना बहुत टेंशन हो रही है भैया, बीपी बढ़ गया, बीपी बढ़ गया, यानी कि आपका यदि हाइपरटेंशन शब्द का मतलब होता है यदि आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाए, और हाइपोटेंशन जब ब्लड प्रेशर लो हो जाए। The large amount of sugar in human blood is, हमारे खून के अंदर इनमें से कौन सी शुगर पाई जाती है, हमारे खून के अंदर इनमें से कौन सी शुगर पाई जाती है, बताइए। हमारे खून के अंदर इनमें से कौन सी शुगर पाई जाती है, फटाफट बताइए। तो हमारे खून के अंदर इनमें से आपकी कौन सी शुगर पाई जाती है, ग्लूकोज पाई जाती है। कौन सी पाई जाती है बच्चा, ग्लूकोज पाई जाती है। हाइपोग्लाइकेमिया रेफर्स टू, हाइपोग्लाइकेमिया शब्द का मतलब क्या होता है, हाइपोग्लाइकेमिया शब्द का मतलब क्या होता है बताइए। हाइपोग्लाइकेमिया रेफर्स टू।
बताइए। तो हाइपोग्लाइकेमिया का मतलब क्या होता है? हाइपो शब्द का मतलब होता है किसी चीज का आपका कम हो जाना, और ग्लाइकेमिया यदि कुछ समझ में भी ना आए तो ग्लाइकेमिया से आप लोग ये समझना यार ग्लूकोज जैसी तो कोई चीज हमने पढ़ी है, यानी हमारे खून के अंदर यदि आपका शुगर लेवल कम होना शुरू हो जाए या ग्लूकोज का लेवल कम हो जाए तो उसको हम लोग बोलते हैं आपका हाइपोग्लाइकेमिया। अब आप सबके लिए गुड न्यूज की बच्चा आपका बैच जो है वो कल से ही शुरू हो रहा है। एएलपी और टेक्नीशियन वालों का बैच कल से ही शुरू हो रहा है। आप लोग अड्डा 247 की वेबसाइट को विजिट करेंगे और यहाँ पर बच्चा जब आप ऑल कोर्स में गवर्नमेंट जॉब एग्जाम आपको ऑलरेडी सेलेक्ट किया हुआ मिलता है, एप्लीकेशन हो या वेबसाइट हो, ठीक है, ये आपका रेलवे सेलेक्ट करेंगे और RRB ALP का ये आपका बैच है जो आपको यहाँ पर 2100 कुछ रुपए का दिखाई दे रहा है। जब आप लोग यहाँ पर बाय now पर क्लिक करोगे और एक कूपन कोड अप्लाई करोगे वाई चार सौ छियालीस, ठीक है, जैसे ही आप लोग अप्लाई करोगे तो आप लोगों को पूरे 1670 रुपए का डिस्काउंट मिलेगा और चार सौ अट्ठानवे रुपए में मात्र ये बैच आपको मिल जाएगा। कितने रुपए में? चार सौ अट्ठानवे रुपए का। भाई आप लोग खुद ही देख सकते हो, कूपन कोड का यही एक फायदा होता है। कोई और यदि आप लोग कूपन कोड अप्लाई करोगे आपको किसी पर भी मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं होता। यदि आपको कोई कॉल या कोई फ्रॉड कॉल ऐसी आती है सो प्लीज उन पर आप लोग बिलीव मत किया करें। बहुत बच्चे ऑलरेडी उन सब चीजों का शिकार होते हैं, इसीलिए हम हर क्लास में आपको ये मैसेज देते हैं कि प्लीज उन पर आपको कोई भी यकीन नहीं करना है। सो प्लीज कल से ये आपका बैच मेरी क्लासेस इसमें शुरू हो जाएंगी। शाम का समय रहेगा छह बज के छह से सात के बीच में आपकी मेरी क्लास होगी। Science, physics, chemistry, biology with theory, MCQ, revision, सब कुछ हम लोग इसमें आपका कवर करेंगे। जितनी एक्स्ट्रा क्लास बोलोगे, जितना आप लोग बोलोगे मैम प्रैक्टिस करा दो, न्यूमेरिकल वगैरह, हम लोग सब कुछ इसमें आपका प्रैक्टिस करेंगे। सो प्लीज सारे बच्चे जिन्होंने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है आप लोग इस बैच में एडमिशन ले लीजिए। आप लोग खुद ही देख सकते हो कूपन कोड का यही फायदा होता है कि आप लोगों को डिस्काउंट, मतलब मात्र आपको साढ़े चार सौ रुपए में एएलपी और टेक्नीशियन दोनों की तैयारी कराई जाएगी। बट I prefer कि आप लोग रेलवे का महापैक लें। देखो ये आपका रेलवे का महापैक आपको वाई चार सौ छियालीस जैसे ही आप लोग कूपन कोड अप्लाई करोगे तो आपको अड़तालीस सौ रुपए का जो महापैक है, ये जो आपका अड़तालीस सौ रुपए का महापैक है, ये आपको कितना बच्चा छत्तीस सौ पचानवे या सैंतीस सौ रुपए का डिस्काउंट मिलेगा और मात्र एक हजार रुपए में आपको एप्लीकेशन से मिल जाता है। इसीलिए मैं एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए बोलती हूँ। दूसरा, एप्लीकेशन पर कम्युनिटी बन चुकी है, है ना, आपको मेरा टेलीग्राम या कुछ भी सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग कम्युनिटी पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको इन क्लासेस की पीडीएफ वहां पर प्रोवाइड करा सकती हूँ। सो, सारे बच्चे अगर आप लोग टीटीई, आरपीएफ इन सब की तैयारी कर रहे हैं तो उन सबके बैचेस आपको इस रेलवे के महापैक में मिलेंगे। टीटीई, आरपीएफ इन सब की भी क्लासेस मेरी कल से ही शुरू होंगी, मतलब वो क्लासेस मिलेंगी लेकिन रेलवे के महापैक में, ठीक है। तो आप लोग मेरे हिसाब से रेलवे का महापैक लेंगे क्योंकि टेस्ट सीरीज आपको इसी में फ्री में मिलेगी, ई बुक्स इसी में फ्री में मिलेंगी। दूसरा, यदि एग्जाम पैटर्न बदलता है तो एक साल तक आपको दूसरा कोई बैच लेने की जरूरत नहीं है, वो सब कुछ इसमें आपको ऑलरेडी फ्री मिलेगा। सो प्लीज आप लोग कूपन कोड जरूर याद रखेंगे। क्या है बच्चा आपका वाई चार सौ छियालीस, जिस पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। कितना भैया आपका? पूरे पूरे सैंतीस सौ रुपए का डिस्काउंट मिलता है आपको रेलवे के महापैक पर। ठीक है, चलिए भाई, अब आपसे कल इसी समय मुलाकात होगी क्लास में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।